Hello friends, this is Mohan, welcome to Digitech education. बात कर रहे थे कि कौन-कौन से मेथड से हम लोग वाटर के अंदर से इम्प्योरिटी को निकाल सकते हैं, और पहला मेथड हम लोगों ने बात करी थी वो था हमारा क्या, स्क्रीनिंग। दोस्तों आज बात करेंगे दूसरे मेथड्स की, और दूसरे मेथड का नाम है दोस्तों वो है हमारा सेडिमेंटेशन। ठीक है, तो सेडिमेंटेशन का नाम आपने काफ़ी बार सुना होगा। मैं आपको यहाँ पर बहुत डिटेल में सेडिमेंटेशन बताऊंगा क्या होता है, क्या प्रोसेस होती है, कैसे इसको कराते हैं। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। आइए बात करते हैं सबसे पहले तो देखो, हमने पहले स्क्रीनिंग प्रोसेस कराई, स्क्रीनिंग के बाद अब हम क्या कराते हैं, सेडिमेंटेशन कराते हैं। क्यों कराते हैं? जिससे कि जो भी मान लिया हमने फ्लोटिंग मटेरियल थे, बड़े साइज के जो पार्टिकल्स थे वो तो मेरे स्क्रीनिंग में रिमूव हो गए थे, लेकिन अब जो फाइन पार्टिकल्स बचे हैं जो कि मेरी मिट्टी हो सकती है या और कोई से भी पार्टिकल्स हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं क्या कराता हूँ, सेडिमेंटेशन में एक टैंक रहता है मेरा, मान लेता हूँ मैं ये टैंक है। ठीक है, टैंक के अंदर मैं वाटर लाके मैंने छोड़ दिया, रो वाटर छोड़ दिया जो कि स्क्रीनिंग से आ रहा है। कहाँ से आया है ये वाटर? मेरा स्क्रीनिंग से आ रहा है। ठीक है, स्क्रीनिंग से ये वाटर मेरा आया, इसको मैंने इस टैंक में लाके भर दिया। ठीक, और मैंने इस टैंक को कम से कम मैं दो से छह घंटे बोल सकता हूँ, या मैं बोल सकता हूँ आठ घंटे तक मैंने इसको अनडिस्टर्ब छोड़ दिया। क्या बोला? एट या तो to, to to six hour छोड़ दो या फिर एट घंटे के लिए छोड़ दो। ठीक है, तो क्या करेगा, मैंने इसको अनडिस्टर्ब छोड़ा तो जो भी पार्टिकल्स इसमें थे जिसकी साइज थोड़ी मतलब ज़्यादा बड़ी भी नहीं ज़्यादा छोटी भी नहीं, ठीक है, मतलब लार्जर साइज के जो पार्टिकल्स थे जो कि सस्पेंडेड थे इस वाटर के अंदर, वो क्या करेंगे, इसके बॉटम पर जाकर जम जाएंगे। वो पार्टिकल्स जैसे ब्लू कलर में मैंने आपको बताया, तो ये जो पार्टिकल्स जो सस्पेंडेड थे अब नीचे जाकर सेट हो गए, सेट हो गए, और इस वाटर को हमने क्या किया, इस वाटर को हमने यहाँ से निकाल लिया। तो दोस्तों क्या हो रहा है, ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर जो सस्पेंडेड इंप्योरिटीज है वो सेटल डाउन हो जाती है bottom of the tank under the action of the gravitational force. क्या बोला मैं, इसके, इसमें कौन मेन हीरो है? मेन इसमें हीरो जो है वो हमारा ग्रेविटी है। ठीक है, क्या बोला मैं, मेन हीरो इसके अंदर हमारा दोस्तों ग्रेविटी है। ठीक, तो सॉरी, ग्रेविटी की वजह से क्या होगा, ये जो हमारे पार्टिकल्स थे जो कि सस्पेंडेड है वो नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे और यहाँ से वाटर को हम लोग रिमूव कर देंगे। तो दोस्तों यही सेडिमेंटेशन प्रोसेस है जो कि मैंने आपको अभी एक्सप्लेन करी है। फिर से एक बार बता देता हूँ क्या है कि the process of removing the suspended impurities from water by allowing water to withstand या Undisturbed for two to six hour या फिर एट आवर्स। किसी टैंक के अंदर, किसी टैंक के अंदर वाटर को आठ घंटे तक अनडिस्टर्ब तरीके से छोड़ने पर हमको ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से पार्टिकल्स जो रहेंगे उसके वो bottom of the tank settle down हो जाएँगे, ठीक है। और इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं सेडिमेंटेशन। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ एक बात कि जो टैंक होते हैं सेडिमेंटेशन टैंक, ये दो टाइप के होते हैं। एक हमारे हो सकते हैं कॉन्टिन्यूअस, ठीक, और एक हमारे होते हैं क्विसेंट टाइप के, ठीक है। तो क्विसेंट टाइप में क्या होता है, इसमें आपको टैंक में पहले आप वाटर फिल करते हो, फिर रुकते हो, फिर दूसरे इसको निकालते हो, फिर इसमें फिल करते हो। लेकिन कॉन्टिन्यूस टाइप में क्या होगा, आपका वाटर कंटिन्यू रनिंग में रहेगा, ठीक है, और वहीं से सेडिमेंटेशन होता रहेगा। इनके बारे में ज़्यादा आपको जानना नहीं है क्योंकि ये रो वाटर इंजीनियरिंग करके एक सब्जेक्ट होता है पूरा, उसमें इसके बारे में डिटेल में पढ़ोगे अगर आप civil engineering कर रहे हो तो, ठीक है। अदरवाइज ज़्यादा नीड नहीं है यहाँ पर अभी हमको। तो मैंने आपको बता दिया सेडिमेंटेशन क्या होता है। फिर मैंने आपको बताया सेडिमेंटेशन टैंक दो टाइप के होते हैं, ठीक है। और जो क्वेसेंट टाइप का है, जिसमें कि हम ये वाला जो यहाँ पर यूज कर रहे हैं, जिसमें कि हम वाटर को स्टोर करते हैं, अभी क्या है ना, उसको मतलब खत्म हो चुका है, वो ऑब्सोलेट हो गया है। क्यों? क्योंकि हमारे पास उसके लिए ज़्यादा हमको एरिया रिक्वायरमेंट था, ठीक है, कि आपको कम से कम दो तीन टैंक बना के रखना पड़ेगा और वो हमारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पा रहा था। इसलिए अभी जो हम प्रेफर करते हैं वो है दोस्तों कॉन्टिन्यूस टाइप के, ठीक है, जिसमें कि कंटिन्यूसली वाटर फ्लो होता रहता है और वहां पर सेडिमेंटेशन भी होता रहता है, ठीक। ये तो हो गई हमारी सेडिमेंटेशन से रिलेटेड बातें। दोस्तों मैं बता दूं आपको, सेडिमेंटेशन में एक स्टोक्स लॉ होते हैं, स्टोक्स साहब थे जिन्होंने एक लॉ दिया था, ठीक है, उसके बारे में भी आपको पढ़ना नहीं है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ। स्टोक्स लॉ, एक स्टोक्स साहब थे जिन्होंने स्टोक्स लॉ दिया था और सेडिमेंटेशन उसके ऊपर है। मतलब जो कॉन्टिन्यूस टाइप में जो सेटलिंग होती है, ठीक है, सेटलिंग क्या होती है, जो पार्टिकल्स होते हैं जो कि हमारे सेटल डाउन होते हैं, उन्होंने बदला कि जब आपकी सेटलिंग वेलोसिटी ग्रेटर हो जाएगी आपकी हॉरिजॉन्टल फ्लो वेलोसिटी से, तब आपका क्या होगा, वहां पर सेडिमेंटेशन हो सकता है, ठीक है। ध्यान देना, क्या बोला स्टोक्स साहब ने, स्टोक्स साहब ने बोला कि अगर आपकी सेटलिंग वेलोसिटी आपकी फ्लो वेलोसिटी जो कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है उससे ज्यादा हो जाएगी कॉन्टिन्यूस टाइप टैंक में, तो वहां पर आपकी सेटलिंग होगी, अदरवाइज सेटलिंग नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। तो मेरे ख्याल से सेडिमेंटेशन अब आपको क्लियर हो गया होगा। लास्ट पॉइंट है यहाँ पर क्या कहता है कि सेडिमेंटेशन में केवल 70 टू 75% सस्पेंडेड वाटर के जो पार्टिकल्स रहेंगे वो ही रिमूव हो सकते हैं। तो आप बोलेंगे आगे जो 25% पार्टिकल्स बचे उनके लिए हम क्या करेंगे, तो दोस्तों उनके लिए एक और मेथड है, उसकी हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन सेडिमेंटेशन में क्या हुए, जो कि लार्ज सस्पेंडेड पार्टिकल्स थे वो हमारे रिमूव हो जा रहे थे। अब जो फाइन सस्पेंडेड पार्टिकल्स थे वो हमारे सेडिमेंटेशन में रिमूव नहीं हो पाए दोस्तों, उनके लिए हम एक प्रोसेस करते हैं दूसरी, सेडिमेंटेशन विथ कोगुलेशन। क्या बोला मैं? सेडिमेंटेशन विथ कोगुलेशन, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आई होप चीज यहाँ तक क्लियर हो गई होगी। और डिटेल में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक दी, उस पर विजिट करें। Thank you.